हेलो दोस्तों, टोने टोटके में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, मैं आज ऐसा मंत्र बताने जा रहा हूं जो ना ही आपने कभी सुना है, ना ही तो कभी जानने की कोशिश की है। पर आप सबको पता है कि जो इंसान बीमार रहता है वो बीमारी रहता है, वो जल्दी ठीक नहीं होता। दोस्तों, मेरा बोलने का तात्पर्य यह नहीं है कि मैं क्या बोल रहा हूं, मैं ये बोल रहा हूं कि आप सबको पता है कि बीमारी कभी भी शरीर को छोड़ती नहीं है, चाहे किसी भी तरीके का बीमारी हो, वो छोड़ती नहीं। तो दोस्तों, उस बीमारी को छुड़ाने के लिए मैं आप सबके लिए एक मंत्र लेकर आया हूं और उस मंत्र को सही तरीके से आपने कर लिया तो कोई भी रोग हो, रोग के साथ में भूत प्रेत क्यों ना हो, वो जड़ से ही खत्म हो जाएंगे। ये मेरा पक्का गारंटी है। तो दोस्तों, इस मंत्र को जाप करने से पहले तेईस बार जाप करना होता है, तेईस बार, ओनली फॉर तेईस, ट्वेंटी थ्री। पर जाप करने की विधि जो है वो किस तरीके से है, आप लोगों ने गांव में देखा होगा कि जो सांप होता है, सांप का जो उसके ऊपर का कुछ खाल मिलता है ना आप सबको, आप समझते होंगे, जैसे हमारे शास्त्रों के हिसाब से बोला जाता है सांप की बेबी राज, सांप की बेबी राज, उसका नाम है सांप का बेबी राज। तो सांप का जो खाल होता है वो खाल आपको मिल गया, उस खाल से इस मंत्र को तेईस बार बोलना है, तेईस बार इस मंत्र को पढ़ना है और उस व्यक्ति के कान में हल्का सा मिट्टी लगा दें और उसके बाद वो जड़ से निकल जाएगा। उस मंत्र का नाम आप लोग नोट करें। मंत्र का नाम है कर्ण बाधा निवारण मंत्र। मंत्र मैं बोलने जा रहा हूं, ओम ह्रीम अनुरागिणी स्वाहा स्वाहा स्वाहा। इस मंत्र को प्यार से आप तेईस बार जाप करना है। ओम ह्रीम अनुरागिणी स्वाहा स्वाहा स्वाहा। तीन बार ही बोलना आपको, शायद मेरे से कभी एक ज्यादा हो गया हो, पर आपको तीन बार बोलना है। ओम ह्रीम अनुरागिणी स्वाहा स्वाहा स्वाहा। इस मंत्र से आप तेईस बार जाप करना है और वो सांप का जो खाल जो होता है बबीराज, जितनी बार आप नाम लेंगे उस जिस बंदे के ऊपर कोई भी रोग हो या कुछ भी हो, उसे सर पे तेईस बार आप घुमाएंगे। एक बार घुमाएंगे तो एक बार मंत्र पढ़ेंगे, दूसरी बार तो दूसरी बार, ऐसा तेईस बार होना चाहिए। सांप के बबीराज से तेईस बार आप इस मंत्र का जाप कर लेंगे तो उस व्यक्ति का रोग दोष सब मुक्त हो जाएगा, उसे शरीर में कोई रोग ही नहीं रहेगा, ये मैं पक्का बोल रहा हूं। दोस्तों, अभी जो मैं आप सबके बीच में जो मंत्र लेकर आ रहा हूं, ये कोई सुनी सुनाई मंत्र नहीं है। मैं जो भी करता हूं चैलेंज है मेरा, और मेरे इन मंत्रों को कोई काट दे तो वो चैलेंज है। क्यों? क्योंकि मैं अपने बाप को ही मानता हूं, जो है ब्रह्मा विष्णु महेश। ना तो मैं भूतों में दिलचस्पी लूं, ना ही तो किसी और चीजों में। दोस्तों, नाम उसका लिया जाता है जो हमें इस पृथ्वी पे भेजा है। आप लोग सही तरीके से रहेंगे, सही तरीके से यूज करेंगे, सही तरीके से आप एक साथ मिलकर रहेंगे तो मेरे लिए तो वही सब सही है। तो दोस्तों, इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपको समझ में आया होगा कि मैं आपको जितनी भी बातें बताता हूं उसमें आप लोग कमेंट में मुझे लिखें। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। Thank you so much.